दोस्तों welcome to my YouTube channel stock market knowledge. जैसे आप देख रहे हो दोस्तों, मैंने स्क्रीन के ऊपर लगा दिया है, एक लेंस लगाई है। अब इसे समझ, थोड़ा बहुत समझ जाएगी तो अभी मैं आपको टॉपिक का नाम बता देता हूँ दोस्तों। आज का जो मेरा वीडियो बन रहा है वो इसका टॉपिक है STOCK SELECTION दोस्तों। यस, STOCK SELECTION KAISE KARE, कैसे होना चाहिए स्टॉक का सिलेक्शन। यस दोस्तों, तो दोस्तों सबसे पहले तो एक बात यह है कि जब भी हम STOCK SELECTION जब करने जाते हैं तो समझो एग्जांपल बीएसई पे 5000 कंपनी लिस्टेड है, एनएसई पे 1000 कंपनी लिस्टेड है, तो दोस्तों हम सब तो ले नहीं सकते, ठीक है। तो हमें सिलेक्शन ऐसा करना है दोस्तों कि बहुत लोगों को ये परेशानी आती है कि भाई कौन सा स्टॉक ले कौन सा नहीं ले, सब गिर रहे हैं सब ऊपर जा रहे हैं, कैसे करें। तो दोस्तों ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको स्किप ना कीजिए, पूरा सुनिएगा दोस्तों। सबसे बड़ी बात तो दोस्तों ऐसी कि जब हम स्टॉक सिलेक्ट करने जाते हैं तो बहुत सारे अपने को स्टॉक छोड़ने भी पड़ते हैं, क्योंकि हम लेंगे एक दो या पाँच शेयर या दस शेयर, बराबर कि नहीं, अपने कैपिटल के हिसाब से। तो बाकी के कंपनी तो आप छोड़ रहे हैं, बराबर कि नहीं, ठीक है। तो वो हिसाब से दोस्तों जब हम स्टॉक, STOCK SELECTION करते हैं, पहला पॉइंट ये है कि जब हम एक शेयर लेते हैं तो बाकी के दस छोड़ते हैं उसके बदले, ठीक है। हम एक क्यों सिलेक्ट करते हैं तो उसके पीछे का जो रीज़न है वो पहले हमको होना चाहिए, ठीक है। तो ये होगा दोस्तों फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट दोस्तों ऐसा है कि हमें सबसे पहले तो ये देखना है सिलेक्ट करते टाइम स्टॉक को कि हमें कौन सा सेक्टर में सिलेक्ट करना है दोस्तों। यस दोस्तों, जैसे मैंने पहले के वीडियो में ही बताया था आपको कि सेक्टर सबसे इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अगर आपको जो चीज़ का नॉलेज है उसी सेक्टर में दोस्तों आपको अपना हाथ डालना है, ठीक है। अगर आप समझो डालेंगे क्रूड ऑयल के सेक्टर में हाथ, मेटल्स में हाथ, जो कमोडिटी है जिसका इंटरनेशनल, इंटरनेशनल रेट से बहुत कुछ चलता है, चाइना यूएस का ट्रेड वॉर है, बहुत कुछ होता है, तो उसके बारे में अपने को ज़्यादा, ज़्यादा नॉलेज रहती नहीं दोस्तों। तो वो हिसाब से हमें ऐसे चीज़ में हाथ डालना है, जैसे मैं हर एक वीडियो में बताता हूँ आपको कि आपको जिस चीज़ की नॉलेज है उसी में आपको हाथ डालना है। मीन एग्जाम्पल अपने घर पे जो जो चीज़ आप यूज़ करते हो, कोई भी चीज़ खाने की हो, कॉस्मेटिक्स हो या फिर टूथपेस्ट हो, शेविंग जेल हो, कुछ भी चीज़ जिसकी बहुत सारी कंपनियाँ दोस्तों इतनी, वो पहले सिलेक्ट करनी है हमें। सिलेक्ट, हमें सेकंड पॉइंट हमारा था सिलेक्ट सेक्टर्स, ठीक है। तो सेकंड पॉइंट ये हो गया कि पहला पॉइंट तो था अपने को सिलेक्ट करते वक्त हमें कोई अच्छी कंपनी सिलेक्ट करनी है, पर उसके सामने अपने को दूसरी कंपनी छोड़नी भी पड़ेगी, तो सबसे पहले ये दिमाग में रखना है। दूसरी पॉइंट है कि सिलेक्ट करते वक्त हमें सेक्टर पहले देखना है कि हमें कौन से सेक्टर में हाथ डालना है, या फिर बैंकिंग सेक्टर भी अच्छा है दोस्तों, बैंकिंग सेक्टर भी अच्छा है, घर का सामान छोड़ेंगे तो बैंकिंग सेक्टर भी अच्छा है, आपके आंखों के सामने ही है कि भाई कौन सी कौन सी बैंक अच्छी है, आईसीआईसीआई अच्छी है, एक्सिस अच्छी है, एचडीएफसी अच्छी है, एसबीआई अच्छी है, ठीक है। वो हिसाब से हमें पहले वो सेक्टर सिलेक्ट करने रहते हैं। तो दोस्तों थर्ड थर्ड पॉइंट ऐसा है कि हमें small cap, penny, penny, penny stocks, ये सब जितने भी जब जो एकदम छोटे स्टॉक्स है, सौ रुपये के अंदर, पचास रुपये के, पचास रुपये के अंदर भी पकड़ा तो चलेगा, पचास रुपया, तीस रुपया, पंद्रह रुपया, दस रुपया, आठ रुपया, इस स्टॉक में दोस्तों हाथ डालना ही नहीं है। भले वो कितनी भी बड़ी कंपनी रहने दो, आप घर पे यूज़ करते रहने दो, कुछ भी रहने दो दोस्तों, उसमें हाथ डालना ही नहीं है दोस्तों। Small cap, mid cap, penny cap, उसका रीज़न बता दो दोस्तों कैसा है। वो जो कंपनीज है उनका जो मार्केट कैपिटल एक तो स्मॉल रहता है, दूसरी बात उसमें अगर कोई फ्रॉड आ गया, आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, फ्रॉड आ गया या उस पर गवर्नमेंट ने कोई बैन लगा दिया या उनको कोई फाइन लगा दिया तो इमीडिएट दोस्तों स्टॉक गिरता है। और बहुत लोग उस लालच में जाते हैं कि स्मॉल कैप ले लेंगे, दस पंद्रह रुपये का शेयर ले लेंगे, क्वांटिटी आ जाएँगी, जल्दी मल्टीप्लाई हो जाएगा। दोस्तों वो बात सब पूरा गलत है दोस्तों। आपको small cap, mid cap, penny cap में हाथ डालना ही नहीं है। आपको जो हाथ डालना है मैं आपको बताता हूँ, आपको डालना है लार्ज कैप में हाथ। यस, लार्ज कैप में हाथ डालना है आपको, वो भी आपको मैं हर टाइम जो बताता हूँ वही उसी शेयर में डालना है दोस्तों जिसमें निफ्टी फिफ्टी है। यस, निफ्टी फिफ्टी के इंडिया के जो टॉप फिफ्टी शेयर्स है एनएससी के, उसके अंदर ही डालना है। वो भी आपको जिस सेक्टर के बारे में नॉलेज है उसमें ही डालना है दोस्तों, ठीक है। ये तो हो गया अभी किस क्या लेना था अपने को, लार्ज कैप लेना है, ठीक है। और सबसे मेन और एक बात दोस्तों ऐसा है कि जब आप सेक्टर सिलेक्ट करते हो तो उस सेक्टर का सबसे टॉप जो स्टॉक है उसी में लगभग आपने हाथ डाला तो आप हंड्रेड परसेंट आपको फ़ायदा ही होगा दोस्तों। एग्जाम्पल अगर बैंकिंग सेक्टर है, बैंकिंग सेक्टर में सबसे टॉप में क्या है, एक तो H D F C bank और एस बी I, ठीक है। दूसरा अभी हम जो एफ एम सी जी में हिंदुस्तान यूनिलीवर है, I T C है, ब्रिटानिया है, ठीक है। I T C तो चलो ठीक है, बहुत स्लो स्टॉक है, अगर आपको लेना है तो लो, नहीं तो ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं, रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों वो हिसाब से अपने को टॉप जो प्लेयर्स है उसमें भी आपने हाथ डाला तो चलेगा, जो जो सेक्टर के टॉप प्लेयर्स है। अभी सीमेंट में अल्ट्राटेक सीमेंट है दोस्तों, ठीक है, उसमें लिया तो भी चलता है, कोई टेंशन नहीं रहता है, क्योंकि वो टॉप प्लेइंग टॉप प्लेयर्स है सब कुछ। तो दोस्तों अभी अगला पॉइंट ये है कि सबसे मेन पॉइंट है कि हमें ये जानना ज़रूरी है, हमें ये लिस्ट बनाना ज़रूरी है कि हमें क्या नहीं लेना है दोस्तों। यस, जब हमें समझ जाएगा कि हमें क्या नहीं लेना है तो उसमें आपको समझ आपको समझ में आ जाएगा कि आपको लेना क्या है, ठीक है। अगर आपने लिस्ट बना दी कि भाई एग्जांपल स्मॉल स्मॉल कैप नहीं लेना है, मिड कैप नहीं लेना है, पेनी स्टॉक नहीं लेना है, ये पहली लिस्ट हो गई। दूसरा लिस्ट कि हमें मार्केट कैपिटल देख के लेना है, टॉप प्लेयर लेना है, छोटा प्लेयर नहीं लेना है, ऐसे हर एक टाइप की लिस्ट बनाई तो आपको समझ जाएगा कि आपको क्या लेना है और कि आपको क्या नहीं लेना है। जिस दिन आपको दोस्तों समझ जाएगा ना कि आपको क्या नहीं लेना है तो आपको आपके आंखों के सामने इमीडिएट आपके वो स्टॉक आना चालू हो जाएगा कि आपको क्या लेना है दोस्तों। यस दोस्तों, ये हो गया अगला पॉइंट दोस्तों। अभी दोस्तों सबसे मेन पॉइंट ऐसा है कि जब भी आप कोई भी स्टॉक लेते हो, अगर आपको स्टॉक मिल भी गया, चलो ठीक है, आपने कोई टॉप प्लेयर ले लिया, उसका मार्केट कैपिटल अच्छा है, उसका रिजल्ट अच्छा है, फंडामेंटल्स अच्छे, सब कुछ अच्छे है, ठीक है दोस्तों। पर हमें ये सबसे मेन ये देखना है कि उसका जो चार्ट है दोस्तों, उसका जो फाइव इयर्स का जो परफॉर्मेंस है स्टॉक का, उसका जो चार्ट रहता है वो आपको देखना है कि कैसा है। अगर उसका चार्ट आपको मैं एग्जांपल आपको दिखाता हूँ मैं आपको शॉर्ट में, ये देखो दोस्तों मैंने आपके सामने खोल दिया है, ये H D F C bank का चार्ट है, जो चार्ट हर टाइम में आपको दिखाता हूँ दोस्तों। ये जब यहाँ पे एक मिनट दोस्तों मैं आपको बताता हूँ थोड़ा सा, हाँ, जब ये आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ, जब ये यहाँ पे था दोस्तों तब ये तीस चालीस पचास रुपये का, सत्तर अस्सी रुपये का था दोस्तों, ठीक है। और ये ये पाँच फाइव ईयर्स का चार्ट है, सबसे पहले बताता हूँ आपको, फाइव ईयर्स का चार्ट है। और जब दोस्तों ये इसका जो जर्नी देखिए आप, देखा आपने जर्नी पूरा ऊपर की तरफ है, ठीक है। ऐसा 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 चार्ट तो नहीं ना दोस्तों। अगर ऐसा कोई चार्ट मिले आपको तो उसमें हाथ डालना नहीं है, आपको हाथ किस में डालना है, ये ऐसे वाले चार्ट में दोस्तों, ऐसे वाले चार्ट में जो टॉप प्लेयर्स है ना लार्ज कैप के, उसमें हाथ डालना है जो आप लेने वाले हो। इसका चार्ट जो फाइव ईयर्स का दोस्तों, वन ईयर का नहीं बोल रहा हूँ, फाइव ईयर्स का चार्ट ऐसा होना चाहिए बस। तो ऐसा बहुत थोड़ा बहुत तो चलता है दोस्तों, अप डाउन नहीं होगा तो मार्केट चलेगा कैसे, ठीक है। पर जो उसका जो दिशा है उसकी ये ऊपर ही होनी चाहिए दोस्तों। तो आप समझ गए दोस्तों, वो हिसाब से आपको ये स्टॉक सिलेक्ट करना है दोस्तों। ऐसे स्टॉक लेने हैं, टॉप प्लेस लेने हैं, जिस जिस चीज़ के बारे में आपको नॉलेज है उसी में हाथ डालना है, वो हिसाब से आपको स्टॉक दोस्तों स्टॉक लेना है। तो ये दोस्तों हो गया मेरा जो STOCK SELECTION के ऊपर का जो वीडियो था उसके ऊपर का। तो आप दोस्तों समझ गए रहेंगे कि स्टॉक कैसे सिलेक्ट करना है, कौन से कैटेगरी के करना है और कौन से टाइप के चार्ट के लिए आपको बाय करना है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you दोस्तों वेरी मच।